सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको बता दें कि अंशकालिक कर्मचारी भी समान कार्य समान वेतन के हकदार हैं, जिसके बारे में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक फैसला दिया है। तो अभी हम इस मुद्दे पर तो आएंगे उत्तर प्रदेश की आंगनबाड़ी बहनों कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो अंशकालिक कर्मचारी भी समान कार्य के समान वेतन के हकदार हैं, इससे क्या अच्छी जानकारियां हो सकती हैं। उससे पहले आपको हम 30 दिसंबर की कोर्ट सहयोग राशि की लिस्ट दिखाना चाहेंगे, बनकर के तैयार हो चुकी है। तो 30 दिसंबर को जिन भी बहनों ने कोर्ट की सहयोग राशि सुनील जी को भेजी है, वो बहनें अपना अपना नाम चेक कर सकती हैं। एक ही लिस्ट जो है यहाँ पर देखने को मिली है, क्योंकि एक ही लिस्ट है 30 दिसंबर की। धर्मशीला देवी हरहुआ वाराणसी 200, प्रतिभा राय बरछावर गाजीपुर 500, मालती देवी सहायिका बरछावर गाजीपुर 250, माधुरी देवी बैतालपुर देवरिया 100, बबीता गुप्ता 200, सविता श्रीवास्तव 200, बिंदु देवी 200, कुसुमलता समरेर बदायूं 100, किरण समरेर बदायूं 100, अंगुरा देवी समरेर बदायूं 100। तो इस तरह से भाई ने लिख भी दिया है, केवल एक ही लिस्ट है। तो 30 दिसंबर को केवल इतनी ही बहनें हैं जिन्होंने जो है पैसे कोर्ट सहयोग राशि सुनील जी को भेजी हैं, स्क्रीनशॉट भेजे हैं, वो आज 8 जनवरी को आप सबको प्रसारित कर दी गई है। अब आगे की जो लिस्टें हैं वो आ जाएंगी, वो भी एक एक करके आपको दिखा देंगे। तो अब हम आते हैं अपनी मेन खबर पर। जैसा कि मैंने आपको कहा कि अंशकालिक कर्मचारी भी समान कार्य समान वेतन के हकदार हैं, ऐसा इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा है। अब ये खबर प्रयागराज में प्रसारित की गई है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक फैसले में कहा है कि अंशकालिक कर्मचारी भी समान कार्य समान वेतन सिद्धांत के तहत पूर्णकालिक कर्मचारी के समान न्यूनतम वेतन पाने के हकदार हैं। यह सिद्धांत उन दैनिक, अस्थायी और अनुबंधित कर्मचारियों पर भी लागू होता है जो नियमित कर्मचारियों की तरह ही काम करते हैं। इस टिप्पणी के साथ कोर्ट ने डिप्टी कलेक्टर सैनिक कल्याण एवं पुनर्वास निदेशालय लखनऊ के अंशकालिक माली पद पर कार्यरत याची को न्यूनतम वेतनमान देने से इनकार करने संबंधी आदेश को रद्द कर दिया है और छह सप्ताह में विचार कर निर्णय लेने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने कहा है कि डिप्टी डायरेक्टर ने न्यूनतम वेतनमान देने से इनकार करते समय कार्य की प्रकृति पर ध्यान नहीं दिया, जो कि अनुचित है। न्यायमूर्ति मंजीव शुक्ल ने भारत गिरी की याचिका पर यह आदेश दिया है। याची की तरफ से अधिवक्ता लवलेश शुक्ल ने बहस की, कहा कि याची जिला सैनिक कल्याण एवं पुनर्वास अधिकारी प्रयागराज कार्यालय में अंशकालिक माली है, लेकिन उसे न्यूनतम वेतन नहीं दिया जा रहा है, जबकि पूरे दिन नियमित कर्मचारी की तरह काम लिया जाता है। कार्य की प्रकृति पूर्णकालिक है। यदि कोई कर्मचारी दूसरे कर्मचारी के समान काम या जिम्मेदारी निभाता है तो उसमें विभेद नहीं किया जाना चाहिए और वह समान वेतन का हकदार है। सरकारी अधिवक्ता का कहना था कि कार्यालय में माली का पद स्वीकृत नहीं है, इसी कारण अंशकालिक माली के रूप में कार्य लेने के लिए याची की नियुक्ति की गई। वह अंशकालिक कर्मचारी होने के नाते नियमित वेतनमान पाने का हकदार नहीं है। कोर्ट ने इस तर्क को सही नहीं माना और कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जगजीत सिंह केस के समान कार्य समान वेतन के सिद्धांत का पालन नहीं किया गया। तो आप सब यहाँ पर एक चीज़ तो समझ रहे हैं और देख भी रहे हैं कि बहस उधर से हुई, बोला गया कि यहाँ पर ये माली वाला जो पद है वो नियुक्ति के लिए यानी नहीं है, स्वीकृत नहीं है पद, इसलिए इनको ऐसे ही टेम्परेरी रख लिया गया, तो इसलिए इनको वेतन उस हिसाब से नहीं दिया गया। जबकि अगर देखा जाए तो आंगनबाड़ी बहनें, सहायिका बहनें, आशा बहनें, इनकी तो बाकायदा नियुक्तियां होती हैं, यानी भर्तियां निकाली जाती हैं, इनका चयन होता है और बढ़िया तरीके से होता है। इनकी तो सारी चीज़ें जो है एक तरह से कर्मचारियों की तरह हैं। और रही बात काम की, तो वो तो हर कोई जानता है, अध्यापकों की तरह ये पढ़ाती हैं, उनके जैसे समान काम वो करती हैं। उसके अलावा भी तमाम काम, चाहे एएनएम हो, आशा हो, स्वास्थ्य विभाग के काम हो, यहाँ तक कि निर्वाचन आयोग के भी काम हो, हर एक कामों को वो पूरा पूरा करती है। तो सुबह से शाम तक तो वो काम ही काम करती हैं। अब ऐसे में देखा जाए तो उस काम के बदले जो कि कई तरह से काम करती हैं, तो उनको दाम नहीं मिलता, उनको भी वेतनमान नहीं मिलता, जो कि वो भी हकदार है। तो अब ऐसे मामलों में कोर्ट निर्णय करे और हर किसी को न्याय मिले। यहाँ पर तो मालिक की एक याचिका थी जिस पर सुनवाई करते हुए ये बोल दिया गया। अब हो सकता है उस मालिक को अपना पूरा वेतनमान दिया जाए। सफाई इंस्पेक्टरों से खाद्य निरीक्षक का काम लेने पर रोक लगा दी गई। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने प्रदेश के नगर निगमों एवं अन्य स्थानीय निकाय में कार्यरत सफाई निरीक्षकों को प्रशिक्षण दिलाकर उनसे खाद्य निरीक्षक का भी काम कराने संबंधी आदेश पर रोक लगा दी है। नगर विकास विभाग के सचिव तथा खाद्य सुरक्षा और औषधि प्रशासन विभाग के सचिव इनसे दो सप्ताह में व्यक्तिगत हलफनामा मांगा है।
यह आदेश न्यायमूर्ति अश्विनी कुमार मिश्र तथा न्यायमूर्ति एस एच यू रिजवी की खंडपीठ ने प्रदेश की विशेष अपील पर दिया है। एकल जज ने सरकार को निर्देश दिया कि वह नगर निगमों के सफाई निरीक्षक को खाद्य निरीक्षक का भी काम लेने के लिए उनका प्रशिक्षण कराएं एवं अधिसूचना जारी करें। सरकार की तरफ से दाखिल विशेष अपील पर अपर महाधिवक्ता एस सी चतुर्वेदी, अपर मुख्य अस्थायी अधिवक्ता रामानंद पांडे, इन्होंने पक्ष रखा। कहा कि प्रदेश के नगर निगमों एवं अन्य स्थानीय निकायों में कार्यरत सफाई निरीक्षकों से खाद्य निरीक्षक का काम नहीं लिया जा सकता, क्योंकि इनकी नियुक्ति सफाई निरीक्षक का काम करने के लिए हुई है। यही तो रोना है हमारे देश में, जो भी जिस काम के लिए बेचारा लगाया जाता है उसको उस काम के अलावा भी अन्य अन्य काम प्रदेश सरकार खूब करा रही है। अब ये मानो इसीलिए है कि नए लोगों को रोजगार न देना पड़े, नए लोगों के लिए भर्ती न निकालनी पड़े, उनको काम न सौंपना पड़े, इसीलिए एक ही कर्मचारी से दो दो तीन तीन तरह के काम कराए जा रहे हैं और यहाँ तक कि डबल डबल भार भी दिए जा रहे हैं। आंगनबाड़ी बहनें उनमें से एक जीता जाता उदाहरण है। एक एक आंगनबाड़ी कई कई आंगनबाड़ी केंद्रों का कई कई जगह भार लेकर के बैठी हैं, उनसे वो काम कराया जा रहा और उसके अलावा तमाम अन्य विभागों के काम, योजनाएं सरकार की, प्रचार प्रसार, यहाँ तक कि मंत्री मुख्यमंत्री कोई भी आए वहाँ पर भी भीड़ जुटाने के लिए बिना ड्रेस में उनको जिले के जो अधिकारी होते हैं वो भी वहाँ पर बुला लेते हैं। ऐसी भी चीज़ें खूब सामने आती हैं और बहनों को ग्रुपों में आदेशित कर दिया जाता है कि बिना ड्रेस में वहाँ जाना है, मंत्री जी आ रहे हैं। अब इन सब चीज़ों का मतलब हर कोई जानता है, जनता जानती है, बहनें जानती हैं कि बिना ड्रेस में जाने का औचित्य क्या रहा। खैर, वहाँ पर बहनों के लिए कुछ होता नहीं, सरकार पहले से चुनावी वादा किए बैठी है, उसको भी पूरा नहीं कर पाई और फिर भी वहीं भीड़ में बहनों को बुलाया जाता। कोई बहन खड़ी होकर कुछ कह भी देती हैं तो विभागीय कार्रवाई, अधिकारियों की धमकियां, तमाम तरह से सब उनको देखने को फिर मिलने लगता है। तो ये सिस्टम पूरा चल रहा है। कहने के लिए तो हम लोग 22 तारीख को राम राज्य में प्रवेश करने जा रहे हैं, लेकिन महिलाओं की ये दशा और उनके साथ हो रहा है इस तरह शोषण देख करके अच्छा महसूस नहीं होता कि सरकारों ने जो वादे किए उनको पूरा नहीं किया कार्यकर्ताओं की दृष्टि से, क्योंकि पाँच छः हज़ार रुपया आप सोचो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को मिलते हैं, इन छः साढ़े छः या सात हज़ार रुपये में कार्यकर्ता अपने घर का खर्चा चलाती हैं और वो भी इसी काम का पैसा, लगभग आधा पैसा दो हज़ार तीन हज़ार रुपया विभाग पहले ही अपने विभागीय कामों में उनसे खर्चा करा लेता है कि पहले अग्रिम धनराशि जो है आप ख़त्म करो, बिल बाउचर दो, उसके बाद उस पैसे का विभाग भुगतान करे। और भुगतान में भी अधिकारी कई कई जगह के जो है करते नहीं हैं या लीपा पोती चलती रहती है। तो आप सोचो छः हज़ार सात हज़ार सैलरी, आधा पैसा विभागीय योजनाओं में जाता, ऐसे ही सब सिस्टम जा रहा। अब कौन कौन सी योजनाओं में जाता हर कोई जानता है, जितने भी बहनें कार्य करती हैं उनसे कुछ छुपा नहीं, और ऑल इंडिया ने भी हजारों बार उन चीज़ों का जिक्र किया है।
तो ये सिस्टम मेरे हिसाब से तो बहनों सही नहीं लगता। बाकी आप सब भी जानती हैं, अब विभाग सरकार जो करे जैसा करे वैसा करे, और न्यायालय से भी न्याय की अब उम्मीदें कम ही रहती चली जा रही हैं। आपने देखा है मध्य प्रदेश में किस तरीके से हाँ वहाँ पर जो है कोर्ट ने फैसला दिया है कि पंद्रह हज़ार रुपया आंगनबाड़ी बहनों पर जुर्माना लगेगा जो हड़ताल में जाएंगी। एक पर लगा दिया गया, उसी के आधार पर अब बाकी जो भी जाएंगी उन सब पर पंद्रह हज़ार जुर्माना लगा करेगा। तो ऐसे फैसले न्यायालय दे रहा है कि लोकतांत्रिक देश में अपनी आवाज़ कोई भी कर्मचारी उठा ही नहीं पाएगा, डरेगा पंद्रह हज़ार जुर्माना देने से। तो ये एक तरह से शोषण जैसा महसूस हो रहा है और ये न्याय तो बिल्कुल भी नज़र नहीं आता, क्योंकि हर कोई कर्मचारी अपनी आवाज़ उठाने के लिए जो है आ, सूचित होना चाहिए, लेकिन ऐसा है नहीं। कर्मचारी को इस तरह से डराया जा रहा है कि वो हड़ताल करे ही ना। अब ऐसे ऐसे नए नए नियम, नए नए कानून, नया नया सब आ रहा है, जिसको चल लेकर के काफ़ी दिक्कतें बन जाती। हाई कोर्ट में कोर्ट केस मैनेजमेंट सिस्टम से केस लिस्टिंग लागू। इलाहाबाद हाई कोर्ट में 2 जनवरी से केस लिस्टिंग यानी सूचीबद्धता के केस मैनेजमेंट सिस्टम लागू कर दिया गया है। समस्याओं के निराकरण के लिए सीआईटी भवन में हेल्प डेस्क महानिबंधन राजीव भारती ने तीन अधिकारियों को कोर्ट केस मैनेजमेंट सिस्टम पर कड़ाई से अमल करने का निर्देश दिया है। हाई कोर्ट की विज्ञप्ति में कहा गया कि अधिवक्ता अपनी लिस्टिंग से संबंधित समस्याओं के निराकरण के लिए हेल्प डेस्क का सहारा ले सकते हैं। हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के महासचिव नितिन शर्मा ने इसी बड़ी उपलब्धि बताया है। कहा कि हेल्प डेस्क के प्रभारी संयुक्त जो है निबंधक न्यायिक योगेश दुबे होंगे। इस तरह से ये सब चीज़ें बताई गई। जो भी हो जैसा हो, आजकल तो न्याय भी मिलता है तो मानो जैसे विभाग सरकार के पक्षों में जा रहा हो, यही तो दर्शा रहा है मध्य प्रदेश का न्याय। क्योंकि पंद्रह हजार जुर्माना लगाना, वो भी छोटे-छोटे कर्मचारियों पर, वो भी किस लिए कि वो उन्होंने हड़ताल की। हड़ताल क्यों की, इस बात का ना न्यायालय सोचना समझना चाह रहा ना कोई। भाई हड़ताल कर्मचारी करेगा तो उसकी समस्याएं होंगी, उसका शोषण होगा, तभी वो मैदान में आएगा। पहले नेता सरकार के सामने मिलता है, ज्ञापन देता है, समस्या बताता है, उनको जुमलों से फुर्सत नहीं मिलती, कार्य पूरा नहीं कर पाते, तो न्याय नहीं कर पाते या उनकी समस्याओं का समाधान नहीं कर पाते, तो फिर कर्मचारी या कोई भी व्यक्ति हड़ताल पर उतारू होता है। और ऐसे में न्यायालय न्याय करे कि हड़ताल पर गए हैं तो पंद्रह हजार पैसा काटो, इनका जुर्माना लगा दो इन पर, तो ये मेरे हिसाब से न्याय की श्रेणी में नहीं आता। आगे चलते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर एक ये लेटर आया है, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी जो अयोध्या के हैं उन्होंने जारी किया है 18 तारीख को। समस्त खंड शिक्षा अधिकारी, नगर शिक्षा अधिकारी को ये भेजा गया और बहुत ही जरूरी सा आदेश है, प्लीज इसको देख करके जाना। वार्षिक कार्य योजना एवं बजट 2024-25 एवं 25-26 के संबंध में उपर्युक्त विषयक महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक समग्र शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ का पत्रांक प्री प्राइमरी शिक्षा ग्यारह बारह तेईस द्वारा शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार के पत्र पच्चीस दस तेईस के क्रम में समग्र शिक्षा की वार्षिक कार्य योजना आगामी दो वित्तीय वर्ष जैसे 2024-25 और 25-26 इसके लिए तैयार की जानी है। प्री प्राइमरी हेड के अंतर्गत अनावर्तक मद में आउटडोर प्ले मटेरियल आंगनबाड़ी केंद्र में नामांकित बच्चों के प्रयोगार्थ के लिए फर्नीचर, बाला फीचर से संबंधित प्रस्ताव शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार के प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड के सन्मुख प्रस्तुत किया जाना है। उक्त के क्रम में जनपदवार विद्यालय जिनमें को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र हैं, उनकी सूची निर्धारित प्रारूप पर राज्य परियोजना कार्यालय द्वारा शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार नई दिल्ली को वार्षिक कार्य योजना के प्रस्ताव के साथ प्रेषित की जानी है। तदक्रम में संलग्न एक के अनुसार जनपदवार निर्धारित विद्यालय को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र युक्त का चयन निम्नलिखित निर्देशों को ध्यान में रखते हुए विकास खंड स्तर पर किया जाना है। तो बहनों ध्यान देना, इसको अच्छे से सुन लेना, मैं एक एक करके बताऊंगा। और आज एक और बात बताना चाहूँगा, वीडियो मैं कोशिश कर रहा हूँ कुछ दिन तक आपको सुबह और शाम दो ही वीडियो हम दें, क्योंकि तबीयत ख़राब हो चुकी थी लंबे समय तक, तो अब वीकनेस है थोड़ी ज़्यादा सर में, चलने में लेटने में तो थोड़ा दिक्कत होती है। तो अभी मुझे लगता है बहुत ज़्यादा वीडियो बनाने की बजाय दो ही वीडियो पर्याप्त हैं। वीडियो लंबे थोड़े बेशक हो सकते हैं क्योंकि खबरें भी वो पहुंचानी है, तो जो खबरें तीन वीडियो में आती उनको हम दो में देने की कोशिश करेंगे, इसलिए तो वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, उसको देख लेना टाइम निकाल करके, और बार-बार वीडियो देखना ना पड़े, एक ही बार वीडियो देखें तो ज़्यादा से ज़्यादा आप तक पहुंच जाए। बेशक वीडियो लंबा हो, आप अपना काम करती जाएं, वीडियो देखती जाएं और खबरें पहुंचती रहेंगी। तो हम कोशिश यही करेंगे सुबह और शाम, अगर रिस्पॉन्स अच्छा रहा, अगर चीज़ें ठीक रहीं, सभी बहनें समय से इन दोनों वीडियो को पूरा पूरा देखती रहीं तो बहुत अच्छी बात रहेगी। लिखा है यहाँ पर, ऐसे विद्यालय को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र युक्त वाले खास तौर पर उनका चयन किया जाए कि यू डायस 2022-23 में आंगनबाड़ी केंद्र को को लोकेटेड वाले विद्यालय के रूप में अंकित हों, इसका मिलान अवश्य किया जाए। बाला फीचर्स एवं आउटडोर प्ले मटेरियल के लिए विद्यालय चयन में यह ध्यान रखा जाए कि संबंधित विद्यालय के को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र बाल वाटिका के विद्यालय में आउटडोर प्ले मटेरियल एवं बाला फीचर्स हेतु चाहार दीवारी आंगनबाड़ी केंद्र बाल वाटिका कक्षा कक्ष की उपलब्धता, आउटडोर प्ले मटेरियल स्थापित करने के लिए खुले स्थान की उपलब्धता तथा आंगनबाड़ी केंद्र में बच्चों के अधिकतम नामांकन को ध्यान में रखा जाए। जिन विद्यालय को पूर्व में पीएबी यानी वर्ष 2021-22, 22-23, 23-24 इसमें फर्नीचर, आउटडोर प्ले मटेरियल एवं बाला फीचर्स इसके लिए अनुमोदन प्राप्त हो चुका है, उन विद्यालय का चयन नहीं किया जाएगा। विद्यालयों को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र युक्त के चयन में समस्त न्याय पंचायतों के सम्मिलित करने का प्रयास किया जाए।
अस्तु जो है उक्त के संबंध में आप सभी को निर्देश किया जाता है कि उपरोक्त निर्देश के क्रम में दिए गए प्रारूप पर प्रति विकास खंड पैंतीस पैंतीस को लोकेटेड आंगनबाड़ी विद्यालयों की संलग्न दो और तीन हस्ताक्षरित सूची एवं सॉफ्ट एक्सेल में कॉपी भी कार्यालय को 19 दिसंबर तक ईमेल के माध्यम से उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। संतोष कुमार राय, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, अयोध्या से। तो बहनों, आप देख रही हैं ये चीज़ें शिक्षा विभाग के तहत की जा रही हैं और जिन केंद्रों का पहले से ही चयन हो चुका है पिछले वित्तीय वर्षों में, उनका ना करके अब जो नए जो रह गए हैं उनको भी धीरे धीरे करके आच्छादित किया जा रहा है कि वो भी शामिल हों। तो इसीलिए प्रति विकास खंड पैंतीस पैंतीस जो को लोकेटेड वाले पहले केंद्र अब हैं, अब उनको पहले ये चीज़ें मुहैया कराई जाएंगी। अब देखिए रही बात प्रारूप की, संलग्नक जो दो की बात मैंने की वो कुछ इस तरीके से है जिसको आप सब देख सकते हैं। यहाँ पर ये आउटडोर प्ले मटेरियल एवं बाला फीचर्स के लिए 2024-25 और 25-26 यानी आगामी दो वर्षों में ये सब चीज़ों से आच्छादित उनको किया जाएगा। तो यहाँ पर क्रम संख्या का कॉलम, जनपद के नाम का, ब्लॉक के नाम का, विद्यालय के नाम का, विद्यालय का यू डायस कोड, को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र का नाम, को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र का कोड, आंगनबाड़ी केंद्र का नामांकन, तीन से चार ईयर, चार से पाँच, पाँच से छः, विद्यालय में आउटडोर प्ले मटेरियल खुले स्थान की उपलब्धता है कि नहीं है, वो चीज़ें, क्योंकि जो खुले स्थान पर भी बच्चों के खेलने के लिए कुछ ना कुछ आएगा, बेशक वो झूला आए, कुछ ना कुछ आएगा, तो उनसे भी चीज़ें आच्छादित की जाएं जो बाहरी खेल के लिए ज़रूरी हो। नोट में लिख दिया गया कि प्रमाणित किया जाता है कि किस सूची में दिए गए विद्यालय में बाला फीचर्स एवं आउटडोर प्ले मटेरियल के लिए वर्ष 2021-22, 22-23, 23-24 इनमें अनुमोदन प्रदान नहीं किया गया है। तो ध्यान देना 2021-22, 22-23, 23-24 जो अभी हो चुका है एक तरह से, जिनमें पहले जिनका चयन हो चुका है तो उनको छोड़ करके बाकी लोगों को करना। संलग्नक तीन में देखो क्या है, ये है फर्नीचर के लिए और शिशु डेस्क के लिए, ये सब चीज़ें मिलनी है बाला फीचर्स के तहत वो चीज़ें। और जो आपको अभी हमने बताई आउटडोर प्ले मटेरियल यानी बाहरी खेल के लिए जो खिलौने लौने जो खेल सामग्री में बड़ा कुछ भी हो, उसमें बजट वजट का भी एक कुछ दिन पहले मैंने दिखाया था, कुछ कुछ पैसे हर सेंटर के लिए उतनी उतनी लागत का सब मिलना था आउटडोर, शायद पच्चीस हज़ार हो या पचास हज़ार हो, ऐसे ही समथिंग कुछ था। तो वही वो सब चीज़ें भी यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। फर्नीचर और शिशु डेस्क भी इसमें शामिल है। तो ये सेम वही चीज़ें हैं, शायद पचास हज़ार की लागत से सब चीज़ें मुहैया होनी थी। अभी दो दो तीन दिन ही हुए होंगे मुश्किल से मैंने वीडियो दिया था, शायद आप में से जो डेली वीडियो पूरा पूरा देखते हैं उनको पता होगा। अब इसमें लिखा है जनपद का नाम, ब्लॉक का नाम, विद्यालय का नाम, विद्यालय का यू डायस कोड, कोलोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र का नाम, कोलोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र का कोड, आंगनबाड़ी केंद्र का नामांकन, तीन से चार, चार से पाँच, पाँच से छः, ये वर्ष यहाँ दर्शाए गए हैं। प्रमाणित किया जाता है कि सूची में दिए गए विद्यालय में फर्नीचर शिशु डेस्क के लिए इक्कीस बाईस, बाईस तेईस, तेईस चौबीस इनमें अनुमोदन प्रदान नहीं किया गया है एवं विद्यालय के आंगनबाड़ी केंद्र में अन्य किसी सोर्स से बच्चों के लिए फर्नीचर उपलब्ध नहीं है। इस तरह से यहाँ पर चीज़ों को लिख दिया गया। तो अब ये शिक्षा विभाग के तहत चीज़ें बहनों आप सबको वहाँ पर मुहैया कराई जाएंगी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को अब यहीं तक रखते हैं। इतना बड़ा बेशक वीडियो हो सकता है, लेकिन मैं कुछ दिन तक कोशिश करूंगा कि आपको दो दो वीडियो के जरिए ही हम पूरी पूरी जानकारियां दे पाएँ। तो वीडियो थोड़े लंबे हो सकते हैं, बशर्ते आप सब उसको पूरा देख लेना, बहुत ही अच्छा रहेगा, एक पूरा सहयोग रहेगा। मेहनत से हम भी बनाते हैं, देखो आराम करना हम भी चाहते हैं, लेकिन ज़रूरी होती हैं खबरें भी देना, पहुंचाना आप सब तक। तो जब मेहनत इतनी हम कर सकते हैं इन सिचुएशन में, तो आप सब बस बैठ करके उनको सुन तो एटलीस्ट सकते ही हैं। तो कृपया अपनी खबरों को सुन लिया करें, अपनी बहनों को अगर शेयर कर पाएँ तो शेयर कर दिया करें, उनको भी अवगत कराएं, वो भी खबरों को टाइम निकाल करके देख लिया करें। धन्यवाद दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए।